हेलो एंड welcome है दोस्तों आप सब लोगों का Tech MM पर एक बार फिर से। दोस्तों आज हम एक कमाल के फ़ोन को अनबॉक्स करने वाले हैं जो कि आज ही लॉन्च हुआ है। ये है OPPO का A16। तो OPPO का A16 जो है India में लॉन्च हो चुका है और आप Amazon पर जाकर इसे ईजिली बाय कर सकते हैं और ऑफलाइन मार्केट में भी जाके बाय कर सकते हैं। Four G B sixty four G B का वेरिएंट जो है हमारे पास यहाँ पर है। और मैं आपको बता दूं कि पिछले साल OPPO का A15 launch हुआ था, उसी के अंदर आप कह सकते हो एक अपडेट है, A16 को यहाँ पे लॉन्च किया गया है। एक बजट रेंज स्मार्टफोन आप इसको कह सकते हैं। अंडर 15,000 आता है, तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये इसकी जो कीमत है वो यहाँ पर रखी गई है। चलिए दोस्तों फिर हम जल्दी से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें डब्बे के अंदर क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। OPPO की यहाँ पे ब्रांडिंग हो रखी है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हमें कुछ व्हाइट कलर का बॉक्स मिल जाता है अंदर। इसके अंदर क्या है देख लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे व्हाइट कलर का बॉक्स है, ओपन कर लेते हैं इसको। और यहाँ पे सबसे पहले हमें सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है, साथ में कुछ पेपर वर्क भी मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे केस मिल जाता है जिसे हम अपने फ़ोन के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। अच्छी बात है कि OPPO ने यहाँ पर ये चीज़ हमें साथ में प्रोवाइड कराई है। और ये रहा हमारा OPPO का A16 smartphone. ऊपर काफ़ी सारे फीचर हाईलाइट किए गए हैं, तो ये सारी सारी जो फीचर की बातें हैं वो तो हम वीडियो में करने ही वाले हैं। पीछे से फ़ोन कुछ इस तरीके का दिखता है। तो साथ में चार्जर की बात कर लेते हैं और यहाँ पे हमें ये चार्जर ब्रिक भी देखने को मिल जाती है। ओके, इसके अलावा देखते हैं क्या मिलता है। यहाँ पे हमें सी टाइप चार्जिंग केबल भी देखने को मिल जाती है। तो सी टाइप चार्जिंग का जो सपोर्ट इसमें देखने को मिलता है, सी टाइप जैक मिल जाता है बेसिकली इसके अंदर। और ये रहा हमारा फ़ोन OPPO का A16, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है। इसके अलावा यहाँ पे हमें थ्री डी स्लीक डिज़ाइन देखने को मिलता है, ए आई Triple camera मिल जाता है, H D plus eye care display के साथ ये आता है। तो काफ़ी सारे फीचर मिल जाते हैं। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओके, तो ये रहा दोस्तों बेसिकली हमारा स्मार्टफोन। इसको भी हम जल्दी से यहाँ पर रिमूव कर देते हैं। ऑल ओवर दोस्तों अगर डिज़ाइन की बात करते हैं तो काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन लग रहा है। 6.52 इंचेस की स्क्रीन है, फ़ोन काफ़ी मैसिव यहाँ पर फील होता है। पीछे की तरफ आप देख सकते हैं Triple कैमरा सेटअप हमें देखने को मिलता है। ब्लैक कलर की लेआउट पूरी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है जो कि इसको काफ़ी अच्छा लुक दे रही है। और यहाँ पे अगर हम देखते हैं कलर की बात करते हैं तो यहाँ पे दो कलर आते हैं, एक Pearl Blue जो कि हमारे पास है और साथ में Crystal Black देखने को मिल जाता है। साइड में दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। हालांकि इस फ़ोन को जो है आप फेस अनलॉक से भी ओपन कर सकते हैं। तो खैर दोनों ही चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। ये चीज़ जो है काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे आपको वॉल्यूम रॉकर और यहाँ पे आपका जो सिम स्लॉट वगैरह है वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको ड्यूल सिम का सपोर्ट मिलता है और इसकी जो स्टोरेज है उसको आप टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक जो है बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ मुझे देखकर काफ़ी अच्छा लगा कि थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। सी टाइप जो है चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है और स्पीकर के लिए यहाँ पे स्पेस दिया गया है। यहाँ पे आपको वाटर ड्रॉप नोच देखने को मिल जाती है। स्क्रीन गार्ड जो है फ़ोन पे लगा लगाया आता है तो आपको अलग से लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये चीज़ काफ़ी बढ़िया लगी मेरे को। चलिए ऑन कर देते हैं। स्क्रीन की अगर बात करते हैं तो सिक्स पॉइंट फाइव टू।
इंचज़ की H D plus L C D display देखने को मिलती है। फुल एच डी का इस्तेमाल यहाँ पर नहीं किया गया है। में दोस्तों जो डिस्प्ले लगी है वो आई केयर मोड के साथ आती है, तो आपकी आंखों के लिए डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहने वाली है। ऑल ओवर डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, काफ़ी बढ़िया लगती है। और यहाँ पे हम जल्दी से इसको सेटअप कर लेते हैं। कलर ओएस इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है, कलर ओएस 11.1 का सपोर्ट देखने को मिलता है और फ़ोन जो है एंड्रॉयड 11 के ऊपर यहाँ पर रन हो रहा है। तो यहाँ पे 6.52 इंचेस की काफ़ी मैसिव स्क्रीन है। ऑल ओवर जो है पिक्सलेटेड नहीं लगती है, काफ़ी बढ़िया लगती है देखने में, काफ़ी ब्राइट है। और सेटिंग मैं आपको एक बार खोल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको सारे ही फीचर देखने को मिल जाते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि एंड्रॉयड 11 के ऊपर फ़ोन चल रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको अबाउट फ़ोन में दिखा देता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे जो प्रोसेसर इस्तेमाल किया गया है वो मीडिया टेक का Helio G35 है, जो कि एक मिड रेंज स्मार्टफोन प्रोसेसर मैं कहूँगा इसको, और काफ़ी सही तरीके से वर्क कर जाता है। फोर जी बी की रैम है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है ये बेसिकली जो हमें मिलता है देखने को। और ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे फ़ोन के बारे में दी गई है। और जैसा कि एंड्रॉयड 11 का सपोर्ट आपको यहाँ देखने को मिल ही जाता है और फ्यूचर में भी जो इसका अपडेट रहेगा वो आपको यहाँ पे देखने को मिल ही जाएगा। तो ऑल ओवर ये कुछ इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन थी जो बेसिक बेसिक थी मैंने आपको यहाँ पर बताई। और चलिए बैक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं अगर बात करता हूँ इसके टच रिस्पॉन्स की, तो यहाँ पे ठीक ठाक टच रिस्पॉन्स आपको देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर फाइन है, अगर हम कंपेयर करते हैं बहुत ज़्यादा फास्ट है तो ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल डिसेंट जो है फ़ोन यहाँ पे परफॉर्म करता है। सिक्सटी फोर जी बी हमें मिलती है और यहाँ पे कुछ जो मेमोरी है वो यूज़ भी हुई है। ओके, तो बैक कर लेते हैं हम यहाँ पर थोड़ा सा, और बेसिक सारे ही फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे 5000 एम एच की बैटरी भी मिलती है जो कि काफ़ी बढ़िया चलती है। ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा औसम है इस फ़ोन की। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ सिक्योरिटी फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप जो है फिंगरप्रिंट वगैरह लगा सकते हैं, पिन कोड लगा सकते हैं, फेस अनलॉक लगा सकते हैं और साथ में स्कैनर तो आपको यहाँ पे मिल ही जाता है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे सेंसर इसका मैं दिखा देता हूँ एक बार। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो है आप फिंगरप्रिंट सेंसर का इस्तेमाल कर सकते हो। काफ़ी डिसेंट परफॉर्म करता है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। और फेस अनलॉक का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो आप दोनों को अनलॉक कर सकते हैं अपने हिसाब से फ़ोन को, जैसा भी आप यहाँ पे करना चाहते हैं। दोनों फीचर यहाँ पे दिए गए हैं। तो ये थी दोस्तों कुछ इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन। ऊपर आपको छोटी सी इंडिकेशन लाइट भी यहाँ पर दिख रही होगी। ओके, तो यहाँ पे ऑल ओवर फाइन वर्क कर रहा है, देख सकते हैं आप फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे वर्क कर रहा है। और यहाँ पे दोस्तों मैं एक चीज़ आपको और दिखा देता हूँ कि फेस अनलॉक कैसा काम कर रहा है। तो फेस भी मैंने यहाँ पे सेट कर दिया, तो अनलॉक आप देख सकते हैं काफ़ी फास्ट जो है हो जा रहा है। तो ये दोनों ही चीज़ें काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करती हैं। हल्का सा डिले आपको फेस अनलॉक में लगेगा, बहुत माइनर था, पर इतना ज़्यादा नहीं है। और स्क्रॉलिंग जो है डिसेंट हो रही है, जैसे कि मैंने कहा बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं है, ठीक ठीक ही है। दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन के बारे में बात करना चाहूँगा कि वैसे ये स्क्रीन जो है सिक्स फाइव टू इंच की स्क्रीन है, H D plus L C D का इस्तेमाल किया गया है, पर कलर वगैरह काफ़ी ज़्यादा डिसेंट आते हैं। आप कोई भी इस पर वीडियो देखोगे तो वो अच्छी ही यहाँ पे नज़र आती है। और आप जो भी अपना कंटेंट है वो टेन एटी भी सिक्सटी पे भी यहाँ पे कंज्यूम कर सकते हैं, वीडियो कहीं भी लैग नहीं करती है। प्रोसेसर ठीक है इसका, यहाँ पे हमें जी थर्टी फाइव मीडियाटेक का देखने को मिल जाता है। अच्छा परफॉर्म करता है, जिनको भी एक डिसेंट परफॉर्मेंस चाहिए अपने फ़ोन से, और वो जो है डेफिनेटली इस फ़ोन के साथ जा सकते हैं। ऑल ओवर दोस्तों स्क्रीन यहाँ पर अच्छी है और यहाँ पे आई केयर टेक्नोलॉजी के साथ भी आती है, तो आपकी आंखों के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया है, ये चीज़ अच्छी है। पर यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि अगर फुल एच डी होती तो और भी ज़्यादा यहाँ पर अच्छा हो जाता, बट यहाँ पे साइड एंगल से भी आप देख सकते हैं कि स्क्रीन बढ़िया है, तो आप मूवीज़ वगैरह या कोई भी कंटेंट इस पर कंज्यूम करते हैं, चाहे वो नेटफ्लिक्स हो गया, आजकल प्राइम वीडियोस भी बहुत चलती हैं, तो वहाँ पे आपको ऐसा सच ऐसा कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। परफॉर्मेंस अच्छी यहाँ पे रहने वाली है। और एज टू एज डिस्प्ले देखने को मिलती है। बेजल्स काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पतले हैं, नीचे की तरफ आपको थोड़ा सा मोटा पार्ट दिख रहा होगा, पर वो इतना ज़्यादा नहीं है। ऑल ओवर बेजल काफ़ी पतले हैं, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। कैमरा की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे Triple Camera सेटअप मिलता है। जो मेन कैमरा है वो थर्टीन मेगापिक्सल का है, दो मेगापिक्सल का बोके और दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस भी यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। कैमरे डिपार्टमेंट में OPPO के फ़ोन काफ़ी अच्छे रहते हैं। फोटो मोड हो गया, पोर्ट्रेट मोड हो गया, बाकी भी काफ़ी सारे मोड्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। टाइम लैप्स आप इससे ले सकते हैं और पैनोरमा वगैरह भी ले सकते हैं। तो सारे जो मेन मेन फीचर्स हैं आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। वीडियो वगैरह भी आप बनाना चाहते हैं तो वो भी डिसेंटली यहाँ पर बन जाती हैं। नाइट मोड भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि ठीक ठाक ही यहाँ पर परफॉर्म कर देता है। और यहाँ पे मैं जूम इन भी आपको करा कर दिखा देता हूँ। कैमरा डिसेंट परफॉर्म करता है इसका। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे जूम इन हो रहा है। और बहुत ज़्यादा पिक्सेलेटेड नहीं रहता है, ठीक ठाक क्वालिटी आपको प्रोवाइड कर देता है। मैं आपको कुछ सैंपल यहाँ पे दिखा देता हूँ। सो, मेरे को क्वालिटी तो यहाँ पे ठीक लगी है। हमने इंडोर लाइटिंग में इसको शूट किया और मैं आपको कुछ पिक्चर यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम थोड़ा सा पास क्लोजअप शॉट भी ले लेते हैं, तो कुछ इस तरीके की क्वालिटी यहाँ पर आ जाती है। यहाँ पे दोस्तों कैमरा जो है ठीक ठाक परफॉर्म करता है। केवल मेरे को जो पोर्ट्रेट शॉट लेने में थोड़ा सा वहाँ पे लगा आ, कुछ ऑब्जेक्ट के ऊपर, बट उसके अलावा इसने ठीक ठाक ही परफॉर्म यहाँ पर किया है। तो फोटोज़ आपकी ठीक आ जाएंगी अगर आप इसे चाहे आउटडोर भी ले रहे हैं इंडोर भी ले रहे हैं, तो क्वालिटी ठीक आ जाती है। ओके, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके की पिक्चर क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। सो वाइड एंगल इसका ठीक काम करता है। और यहाँ पे ये वाला जो शॉट है काफ़ी अच्छा है, इसमें कुछ बॉके भी आपको यहाँ पे पीछे नज़र आ रहा होगा। सो, ठीक क्वालिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। कलर जो है बिल्कुल भी चेंज नहीं होते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे आपको आईएसओ बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा कैमरा के अंदर, वो कभी-कभी किसी शॉट में आ जाता है, बट वैसे ठीक ही परफॉर्म करता है इसका कैमरा। दोस्तों फ्रंट कैमरा से भी इसकी फ़ोटोज़ काफ़ी अच्छी आ जाती हैं। यहाँ पे जो फ्रंट कैमरा है वो एट मेगापिक्सल का है, तो अगर आप सेल्फीज़ वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा लेते हैं तो ये फ़ोन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहने वाला है। काफ़ी अच्छे तरीके से जो है परफॉर्म यहाँ पर कर देता है। और जो स्किन ट्यून वगैरह यहाँ पे आ रही है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे वॉल्यूम भी इसका चेक करवाता हूँ कि इसकी आवाज़ जो है वो कैसी आती है।
तो दोस्तों यहाँ पे साउंड क्वालिटी आपने इसकी सुनी। यहाँ पे दोस्तों साउंड तो उसका काफ़ी ज़्यादा लाउड है क्योंकि सिंगल ही स्पीकर दिया गया है, तो बहुत ज़्यादा आपको कुछ इफेक्ट वगैरह देखने को तो नहीं मिलते हैं, बट हाँ आवाज़ जो है वो आपकी काफ़ी लाउड आती है। वो कोई भी सॉन्ग अगर आप इसे सुन रहे हैं तो काफ़ी लाउडली आपको यहाँ पर सुनाई देता है। ऑल ओवर डिसेंट परफॉर्म यहाँ पर करता है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कुछ और फीचर्स की, जैसे कि अंदर आपको स्मार्ट बैटरी प्रोटेक्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसमें बेसिकली क्या होता है कि कई बार होता है कि आप रात को फ़ोन लगाकर चार्जिंग पर छोड़ देते हो तो उस चीज़ से आपकी बैटरी पर फ़र्क पड़ सकता है। तो वो जो चीज़ है वो फीचर इसके अंदर आपको देखने को मिलता है कि आपकी जो बैटरी की जो सेफ्टी है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हो जाती है अगर इस तरह की चीज़ भी कभी हो जाए तो। यहाँ पे आपको स्मार्ट टेम्परेचर कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है। जो ये कुछ फीचर्स हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको I P X four certification देखने को मिल जाता है, तो थोड़ा बहुत अगर पानी भी इस पर गिर जाता है, स्प्लैश प्रूफ है, हल्का फुल्का ज़्यादा नहीं, तो आपका फ़ोन जो है सिक्योर रहता है। दोस्तों बात करते हैं फ़ोन के वेट की, तो यहाँ पे 190 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है। फ़ोन दिखने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी स्टाइलिश लगता है और काफ़ी स्लीक भी है। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ स्ट्रॉन्ग पॉइंट की बात करते हैं कि क्यों इस फ़ोन को आपको कंसीडर करना चाहिए। दोस्तों एक बजट, अ, स्मार्टफोन है, इसके अंदर आप बहुत ज़्यादा हाई एंड फीचर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। जिनको भी एक डिसेंट फ़ोन चाहिए, एक डिसेंट स्मार्टफोन चाहिए, वो डेफिनेटली इसे कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पे जो स्क्रीन आपको मिल जाती है सिक्स पॉइंट फाइव टू इंचज़ की मिलती है, एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है, आई केयर टेक्नोलॉजी मिलती है, तो आंखों के लिए अच्छा है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, तो लॉन्ग बैटरी लाइफ आपको देखने को मिल जाएगी, आपको जल्दी जल्दी चार्ज नहीं करना पड़ेगा। सर दोस्तों इस फोन के अंदर आपको MediaTek Helio G35 देखने को मिलता है, जो कि आपको डिसेंट परफॉर्मेंस यहाँ पर दे सकता है। जो भी आपके छोटे मोटे टास्क हैं वो सारे के सारे ईजिली कंप्लीट यहाँ पर करवा सकता है। तो यहाँ पे डिसेंट फ़ोन है दोस्तों, और बहुत ज़्यादा आप इससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। और जो इसका प्राइस रेंज है वो तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये रखा गया है। मे बी कुछ कार्ड्स वगैरह पे आपको डिस्काउंट भी यहाँ पे देखने को मिल जाए। तो इसका बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से जाके आप इसे ईजिली बाय कर सकते हो। आप इस फ़ोन के बारे में क्या सोचते हो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। अगर आप ऑलरेडी OPPO का फ़ोन यूज़ करते हो तो अपना जो एक्सपीरियंस है वो भी मुझे इन कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। तो खैर दोस्तों आज की जो वीडियो थी वो OPPO के A16 के बारे में थी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर जल्दी ही मुलाकात होगी आपसे किसी और वीडियो में, और तब तक के लिए take care and bye bye.